सो दोस्तों, आज हमारे पास है Royal Enfield Classic 350 BS6 variant, जो कि Dual disc ब्रेक और Dual channel abs के साथ है। मैं आपको बताने वाला हूँ इसका User experience. इस Bike को छः महीने हो चुके हैं। मैं इसके फाइव एडवांटेज आपको बताने वाला हूँ और एक सेम वीडियो मैंने बनाई है जिसमें आपको मैंने फाइव डिसएडवांटेज बताए हुए हैं इसके। आप वो वाली वीडियो भी चेक कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है उसकी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, बात की जाए इसकी पहले एडवांटेज की, जो कि है इसका Engine. जी हाँ दोस्तों, इसका 350 सीसी का Engine काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड और स्मूथ हो चुका है अब Bs6 के कारण। आप देख सकते हैं इसका काफ़ी हैवी Engine है, मतलब इस सेगमेंट में काफ़ी हैवी Engine है। और दोस्तों इसमें मतलब लो Maintenance सबसे कहा जाता है ना, एक स्प्लेंडर, ये 350 के एक स्प्लेंडर है समझो। मतलब इसमें आप oil time to time oil change कराते जाओ, सर्विसिंग कराते जाओ, बाकी इसमें कोई हाई फाई कोई भी Maintenance नहीं मांगते ये Bike. इसकी सबसे बड़ी खूबी यही है इसका Engine. तो दोस्तों अब बात की जाए इसके दूसरे एडवांटेज की, जो कि है इसका Mileage. जी हाँ दोस्तों, ये Bike 350 सीसी की है, फिर भी बहुत ही अच्छा Mileage निकाल कर आपको दे देती है। और अब पहले वाली क्लासिक से और ज़्यादा अच्छा Mileage निकालने लगी है, क्योंकि ये Bs6 है और साथ साथ इसमें फ्यूल इंजेक्शन भी आने लगा है। जी आप देख सकते हैं bike E F I electronic fuel injection bike है ये, और ये इसका फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम है। तो उसके कारण ये अब पहले से कहीं ज़्यादा अच्छा Mileage निकालने लगी है। आपको 40 का लगभग निकाल देगी मार्केट में और 45 का लगभग निकाल देगी हाईवे पर। सो दोस्तों इसका तीसरा एडवांटेज है इसकी बैलेंसिंग। जी हाँ दोस्तों, आप इसका हैंडल बार देख सकते हैं, बहुत ही कंफर्टेबल, इसकी सीट भी और इसका हैंडल भी बहुत ही कंफर्टेबल है। आप मतलब इस Bike को लेके बस निकल जाओ, रोड बस अच्छी हो तो ये Bike बहुत ही कंफर्टेबल है और बैलेंसिंग है। इसमें कभी भी कोई भी डर नहीं लगता है और बहुत ही कॉन्फिडेंटली आप इस Bike को कहीं भी चला सकते हैं। इसमें ज़रा भी डर नहीं लगता है कि ये Bike कहीं गिर जाएगी या स्लिप हो जाएगी, क्योंकि ये Bike काफ़ी ज़्यादा वेट वाली है, तो ये Bike रोड से दब के चलती है। सो दोस्तों इसकी बात की जाए इसके चौथे एडवांटेज की, वो है इसकी ब्रेकिंग सिस्टम। जी हाँ दोस्तों, आपने पहले सुना होगा कि रॉयल एनफील्ड की Bike की ब्रेक बेकार है, ऐसा है वैसा है, लेकिन अब ये Bs6 में काफ़ी कुछ इसमें चेंज हो चुका है, क्योंकि ये Dual disc के साथ आने लगी है और साथ में इसमें डुअल ABS भी आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं फ्रंट में भी आपको ABS मिलने लगा है डिस्क ब्रेक, और रियर में भी आपको ABS मिलने लगा है। इस वजह से ये काफ़ी अच्छी इसकी ब्रेकिंग हो चुकी है। सो दोस्तों इसके पांचवें एडवांटेज की बात की जाए तो वो है इसके कंपनी फिटेड एलॉय। आप देख सकते हैं इसमें हार्ली डेविडसन टाइप कुछ कुछ एलॉय आने लगे हैं जो कि कंपनी फिटेड हैं। पहले क्या होता था दोस्तों, आपको इसमें रिम्स मिलते थे और आपको बाद में आफ्टर मार्केट इसमें एलॉय व्हील डलवाने पड़ते थे। अब कंपनी साथ में एलॉय व्हील आपको देने का ऑप्शन दे रही है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और दोस्तों आप बताइएगा आपको इस Bike में क्या अच्छाइयाँ और क्या बुराइयाँ लगी, आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। और दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो, अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।